हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel MK sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। सो my dear students, आज के इस वीडियो में हम वैद्युत अपघटन संबंधी फैराडे के नियम को कवर करने वाले हैं और आज की वीडियो अगर आपने पूरी देख ली तो इससे आपके तीन नंबर बन जाएंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन होता है एग्जाम में तीन नंबर का पूछा जाता है। तो परिभाषा पहले आप देखने से पहले इस चीज को समझ लीजिए और परिभाषा तो अपने आप, ये मेरा आपसे वादा है कि आपने इसको समझ लिया तो परिभाषा रटना ही नहीं है, ठीक है ना। अब चलिए यहाँ से हम देख लेते हैं कि एक वैद्युत सेल बना है जिसमें वैद्युत अपघट्य क्या है, घोला गया। अब वैद्युत अपघट्य क्या होता है तो इसको हमने पहले भी बताया है। ऐसे पदार्थ जिनके जलीय विलयन में से धारा प्रवाहित की जा सके उसे क्या कहते हैं, वैद्युत अपघट्य कहते हैं। जैसे अगर शुद्ध जल होगा जिसका पीएच वैल्यू सात होगा उसमें धारा प्रवाहित नहीं होगी, बट उसमें अगर आपने नमक घोल दिया तो वो क्या हो जाएगा, उसमें प्लस और माइनस आवेश हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है Na क्या है, ये प्लस होता है, Cl minus, तो उसमें जो चार्ज होंगे घुल जाएंगे और इसके बाद ये विलयन क्या होगा, इसमें से धारा प्रवाहित कर सकते हैं। तो ऐसे पदार्थ जिनके जलीय विलयन में से धारा प्रवाहित की जा सके, ऐसे पदार्थ को क्या कहते हैं, वैद्युत अपघट्य कहते हैं। अब जैसे इसमें धारा प्रवाहित करेंगे उसका अपघटन हो जाएगा, जैसे Na plus में टूट जाएगा, Cl minus में, ठीक। अब चलिए इस पूरी पिक्चर को हम समझ लेते हैं। अब यहाँ से आपने देख रहे हो ये एक सेल है और इसमें हमने क्या एक वैद्युत अपघट्य को घोल दिया है और इसमें दो इलेक्ट्रोड लगे हैं। अब इलेक्ट्रोड क्या होते हैं, ये धातु की कोई छड़ है, एक पे जिस पे अगर प्लस चार्ज होता है उसे क्या कहते हैं, एनोड, और दूसरे पे माइनस चार्ज उसे क्या कहते हैं, कैथोड, और इसे बाहर से किसी स्रोत से जोड़ दिया गया। अब इसमें जैसे ही इसमें धारा प्रवाहित की जाएगी, यानी बाह्य स्रोत से धारा प्रवाहित करेंगे, वैसे ही इसमें जो क्या है सॉल्यूशन है यानी विलयन है वो तुरंत ही अपघटित हो जाएगा। इसमें जो वैद्युत अपघट्य है अपघटित हो जाएगा और इसमें जो प्लस वाला है, जो प्लस वाला है वो कहाँ माइनस की ओर भागेगा और जो माइनस वाला है वो कहाँ प्लस की ओर भागेगा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो इसमें पदार्थ की मात्रा होगी, इसमें पदार्थ की Na और Cl की जो पदार्थ की मात्रा होगी, इन वैद्युत अपघट्य पर, इन सॉरी इस इलेक्ट्रोड के चारों ओर यहाँ पे क्या हो जाएगी, इकट्ठा हो जाएगी, ठीक है ना। इन इलेक्ट्रोड पर चारों तरफ से क्या होगी, इसकी पदार्थ की मात्रा इकट्ठा होती है। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आप धारा प्रवाहित करेंगे तो जो इसमें Na है, हमें पता है ये प्लस है, वो माइनस की ओर भागेगा और जो माइनस है चार्ज वो कहाँ भागेगा, प्लस की ओर। तो अब चलिए पहला नियम कवर कर लेते हैं, यानी पहले नियम को समझते हैं। लिखा क्या है परिभाषा, लिखा यह है कि वैद्युत अपघटन से, हमने वही बताया वैद्युत अपघटन यानी इसमें धारा प्रवाहित करो और अपघटित हो जाए, तो वैद्युत अपघटन से किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा, तो यही तो बताया ना, वैद्युत अपघटन होगा तो इस पदार्थ की मुक्त होने वाली मात्रा, यानी इस पदार्थ की मात्रा इस इलेक्ट्रोड पर मुक्त हो जा रही है, मुक्त होने का मतलब इसमें चारों तरफ लग जाएगी, चिपक जाएगी, तो मुक्त होने वाली जो पदार्थ की मात्रा होगी इस पर में प्रवाहित धारा की मात्रा, यानी इसमें जो भी आवेश प्रवाहित होगा उसके समानुपाती होता है। अब चलिए इसको हम गणितीय व्यंजक में लिख लेते हैं। तो क्या कह रहा है कि वैद्युत अपघटन से किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा, ठीक है ना, पदार्थ की मात्रा, अब पदार्थ की मात्रा क्या है, W, ठीक है ना, और कह रहा है इसमें प्रवाहित विद्युत धारा की मात्रा, यानी इस जो आवेश होता है, ठीक है ना, जो इसमें क्या होता है दोस्तों, आवेश होता है, उसके क्या कह रहा है, उसके समानुपाती होता है। अब हमको पता है कि अगर हम ये चिन्ह हटाएंगे, ये चिन्ह जब हटाएंगे दोस्तों तो ये W बराबर क्या हो जाएगा, एक यहाँ से नियतांक लग जाता है, Q बराबर फिजिक्स में आप जानते होंगे Q बराबर I into T होता है, then ये क्या हो जाएगा, I into T हो जाएगा। तो यहाँ से आपने देखा एक फार्मूला निकल के आ गया, ठीक है ना, अर्थात W बराबर Z into I into T, ठीक है ना। और यहाँ से क्या है, यही तो पहला नियम है कि जैसे ही वैद्युत अपघटन हुआ, यानी वैद्युत धारा इसमें प्रवाहित किया आपने, तो इस इलेक्ट्रोड पर जो भी पदार्थ की मात्रा मुक्त हो रही है वो मात्रा इसमें प्रवाहित आवेश के समानुपाती होती है, यानी जितनी तेजी से आवेश उसमें प्रवाहित होगा उतनी तेजी से ही ये इलेक्ट्रोड पर जाकर के चिपकने लगेंगे, ठीक है ना। I hope कि पहला नियम एकदम से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से चलिए देख लेते हैं कि ये जो जेड है इसे क्या कहते हैं। जेड क्या है, ये रासायनिक सेल नियतांक है, ठीक है ना, ये क्या है, रासायनिक, ठीक है ना, सेल नियतांक नियतांक है। अब यहां से कभी कभार पूछ लेता है जेड बराबर, यानी इसकी भी परिभाषा पूछ लेता है कि जो वैद्युत रासायनिक सेल का नियतांक की परिभाषा, तो आपको उसको देखना नहीं है, लेकिन उसकी परिभाषा क्या हो जाती है, अगर आई बराबर एक रख दें, टी बराबर एक, यानी अगर हम एक सेकेंड में एक एम्पियर, यानी एक एम्पियर की धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित करें तो पदार्थ की जो मात्रा होगी वो क्या होगी, यही तो रासायनिक सेल नियतांक कहलाएगी। बट उसको नहीं देखना है, ठीक है ना, हमारा काम है कि प्रथम और द्वितीय नियम को देखना, ठीक। तो पहला नियम क्लियर हो गया। चलिए अब दूसरा नियम देख लेते हैं। दूसरा नियम क्या कहता है कि यदि विद्युत धारा की समान मात्रा को, विद्युत धारा की समान मात्रा को भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित की जाए तो इलेक्ट्रोड पर एकत्रित भिन्न भिन्न पदार्थों की जो मात्राएं होंगी उनके तुल्यांकी भार के समानुपाती होती हैं। तो भाई साहब कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब की बार क्या कह रहा है कि अगर हम मान लेते हैं क्या इस तरह से अगर हम मान लेते हैं कई इसमें वैद्युत अपघट्य हैं, यानी इस प्रकार से हम कई वैद्युत अपघट्य को मान लेते हैं और इसी में इस सब में क्या है, इलेक्ट्रोड्स हैं। यही तो कह रहा है ना कि समान वैद्युत धारा प्रवाहित करना है, लेकिन सभी में क्या करना है, सभी में दोस्तों क्या करना है, यानी इसमें सभी में धारा एक ही धारा बह रही है, ठीक ना। कह रहा है कि विद्युत धारा की समान मात्रा को भिन्न भिन्न, इसमें मान लेते हैं एच टू एस ओ फोर है, इसमें Z N S O four है, इसमें C U S O four है, तो भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित की जाए तो इलेक्ट्रोडों पर एकत्रित भिन्न भिन्न पदार्थों की मात्राएं, यानी इन इलेक्ट्रोड पर जो भी मात्राएं एकत्रित होंगी उनके तुल्यांकी भार के, अब तुल्यांकी भार बराबर क्या होता है, अणुभार बटे संयोजकता होता है। तो यही तो कह रहा है कि इस पे एकत्रित होने वाली जो पदार्थ की मात्राएं होंगी, ठीक, मान लेते हैं इसमें पदार्थ की मात्रा डब्ल्यू वन है, ठीक, वो किसके समानुपाती, तुल्यांकी भार। अब तुल्यांकी भार क्या होता है, इसे ई से दर्शाते हैं ई वन के, ये इसके, और इसी तरह से क्या हो जाएगा, अगर डब्ल्यू टू है तो ये क्या हो जाएगा, ई टू, ठीक है ना, इस तरह से हो जाएगा। अब यहां से हमें पता है कि जब इसको हम हटाएंगे तो कांस्टेंट इसमें भी लगेगा नियतांक, इसमें भी हटाएंगे तो ये नियतांक। तो लेकिन जब इसका रेशियो आप निकालेंगे दोस्तों, इसका रेशियो जब निकालेंगे यानी डब्ल्यू वन अपान ये डब्ल्यू टू करेंगे तो ये कहाँ से हो जाएगा, ये हो जाएगा E one upon E two, E one upon E two. यही क्या कहता है, फैराडे का दूसरा नियम कह रहा है। यही क्या कह रहा है, फैराडे का दूसरा नियम कह रहा है, ठीक। या, या ऐसे भी आप कह सकते हैं कि यदि विद्युत धारा की समान मात्रा को भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित की जाए तो इलेक्ट्रोडों पर एकत्रित भिन्न भिन्न पदार्थों की मात्राओं का जो अनुपात होता है वो किसके बराबर होता है, वो तुल्यांकी भारों के अनुपात के बराबर होता है। तो I hope कि चीज़ें एकदम से क्लियर हो गई होंगी। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो हेल्पफुल आपके लिए लगा है सो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना, और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप सभी का तहे दिल से स्वागत है कि आप सभी की वजह से हमारा चैनल इतनी तेज़ी से ग्रो हो रहा है। बस आप सभी का प्यार रहेगा तो जल्द ही टेन के सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो जाएंगे, यानी दस हज़ार, ओह my God, दस हज़ार स्टूडेंट हमारे साथ होंगे, हमारे परिवार के सदस्य बन जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही शानदार टॉपिक के साथ। बस आप लोग ऐसे ही सपोर्ट देते रहिए और अपनी तैयारी बेहतर ढंग से करते रहिए।